कि ही गाइज वेलकम वांद चानल वेवस ऑफ बालोजी आज इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं अबाउट ड़ एमसी क्यू और नीट हमेशा कि जारा हम सिर्फ एमसी क्यू को समझेंगे नहीं बलकि उसमें डीटेल में बात करेंगे जो भी इसके ऑप्शन दिये जो blood होता है उसके अंदर दो components होते हैं एक होती है formed elements और एक होता है plasma तो जो formed elements होते हैं वो तीन टाइप के होते हैं RBC, WVC और platelets और ये त्रोंबोसाइट लुकसाइट इसमें पुछा गया है कि विच वन अर ग्र Hoffman इसमें एग वाय जाते हैं आपके सामने बहुत सारे ऋप्षण से हुए हैं अब और और उप्षण आपको वह जो आपको पहले से याद होगा तो मैं आपको उदा देती हूं कि जो WBC होती है वो कितने डाइप की होती है और कैसे उनके डाइगराम है तो आज डाइगराम कितरों सवंजनी कोशिश करेंगे तो देखो एक आपको दिख रहे होगे एरित्रोसाइट फिर है प्लेटलेट्स प्लेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटले अगर नहीं भी clear है, neutrophil में आपको बहुत हलका-लका दिख रहा होगा, क्योंकि उसकी staining थोड़ी हलकी होती है, आपको रहा है clear नहीं दिख रहा होगा, बट अभी एक next, जो मैंने लगाया है, picture उसमें clear हो जाएगा, बट यह जो तीन होते हैं, ENB, ठीक है, जैसे मैंने एक ट्रिक से याद भी करा देशा कि PNB बैंक होता है, वैसे ही ENB, ENB, Isnophil, Neutrophil and Basophil, इन तीनों में granules होते हैं, ठीक है, तो हम ध्यान रख सकते हैं कि ENB बैंक में क्या है, granules भरे हुए, तो हमेशे आद रहेगा कि ENB is the granulocyte, जहां भी आपको आप्शन में तीनों दिख रहे हैं, ENB वहीं को उसी ओप्शन को आपको राइट करते हैं उसके लावा जो दो होते हैं मलब की Monocyte और Lymphocyte, वह दोनों एक granulocyte होता है, तो हैं आपका जो भी इस टॉपिक में क्योंकि यह टॉपिक बहुत इंपोर्टेंट है और हर बार इस टॉपिक से कॉशन जरूर पूछा जाता है, क्योंकि बहुत इसको याद रखना नहीं होता है बड़ जब तक आप बार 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 बास को रवाइस करते रहोगे तो आपको हमेशे धान रहेगा और बस बेसिकली इतना धान रखो इन ब्याद रहेगा तो याद रहेगा कि कौछ से ग्रैनूल साइट है और कौछ से इक रिव्पोसाइड 12 ml मतोसाइट एंड़ लिंफोसाइथ ईड़ीं डίक्स उनके नूक्लियस बहुत चारे होते हैं इस डाग्राम में भी आप देख सकते हो कि आपको दिख रही होंगी होता है headphone shape का होता है तो इस हमेश हमेश रहन रखना उसके बाद जो neutrophil होते है उसमें bilobe nucleus होते है multi-lobed होता है basophil इसमें आपको बहुत सारे granules दिख रहा होंगे इसमें बताया था कि it is a granulocyte and lymphocyte इसका nucleus बीश में बड़ा सा होता है okay so guys I hope you like this video if you like then please hit like button share with your friends and if you have any query just feel free to comment below and guys if you want that I have more videos in which we will discuss in detail in detail so I have a comment section in the description in the description you have made e-book and different videos that I have made neat for you in the description you will get a link so click on it and if you want to know about homeopathic medicines so you have another channel you have a link in the description and you can click on it and see that channel too so guys till then bye bye take care thank you so much for my love and support watch my all videos and now I have made a neat slay bus video that you will click on the i button so you will see that video too till then bye bye take care